हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का welcome and स्वागत है। CTET 2022 में जो परीक्षा समाप्त हुई है जनवरी में, उसके रिजल्ट को लेकर आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी लोगों ने कमेंट भी किया है कि रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, और कुछ लोगों का ये सवाल भी है रिजल्ट कब तक आएगा। दोस्तों, रिजल्ट आ जाने के पीछे जो तर्क हम दे रहे हैं वो तर्क भी एक जेन्युइन तर्क है। उसके पीछे आपको अभी हम आपको एग्जाम्पल के साथ, प्रूफ के साथ दिखा देंगे कि हम ऐसी बात क्यों कह रहे हैं कि आज आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। वो भी एक जेन्युइन तरीका है, वो एक प्रूफ के साथ आपको दिखाएंगे। सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं, जो लोग नए हैं चैनल पे, तो कुछ लोग तो कहते हैं कि सब्सक्राइब नहीं करेंगे, अगर रिजल्ट आज नहीं आएगा तो अनसब्सक्राइब करेंगे। तो दोस्तों आपकी मर्जी है, इसका पैसा नहीं मिलता हमें, सब्सक्राइब करें या ना करें। हम प्रयास करते हैं कि उन लोगों के लिए जेन्युइन तरीके से कंटेंट लाते रहें, जिन लोगों तक जो भी तरीका हो जेन्युइन तरीके से तर्क के साथ, बिना तर्क की कोई बात नहीं होती यहाँ पर। लेकिन आप लोगों को, कुछ लोगों को लगता है कि ये चीज़ें कैसे आप लोग कह सकते हैं कि रिजल्ट आज आ सकता है या नहीं आ सकता, उसके पीछे तर्क क्या है वो तर्क आपको दिखाएंगे। ये तर्क हमने नहीं दिया, ये सीबीएसई का सीटेट का जो पिछला रिजल्ट था उस रिजल्ट के आधार पर हमने इस चीज़ को बताया है कि जो आपका रिजल्ट है वो आज क्यों आ सकता है, उसका कारण क्या है और ऐसी, ऐसा रिजल्ट के आज आने की संभावना क्यों ज़्यादा है, उसके पीछे आपको तर्क देंगे। रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा ये बात की बात है, पहले उस तर्क को देखिए। और उसके लिए आप लोगों को करना ये होगा कि पहले तो आपको साइट दिखाते हैं। साइट इस समय बंद चल रही है, एक लिंक है उस पर जाएंगे, जब एग्जाम क्रैक पे आप लोग सर्च करेंगे exam crack dot O R G है, देख रहे होंगे ये लिंक दिख रही होगी सबसे ऊपर, इस पर एक लिंक लगी हुई है CTET 2022 के रिजल्ट को लेकर, एक लिंक यहाँ पर लगी होगी CTET 2022 के रिजल्ट को लेकर exam crack dot O R G जब सर्च करेंगे तो जैसे ही इस पर अंदर जाते हैं तो आपको लिंक भी दिखाते हैं, उसके साथ प्रूफ भी दिखाएंगे। जैसे ही पहली लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप लोग देख पा रहे होंगे जो नीचे सबसे ये जो लिंक लगी हुई है आपको दिख रही होगी, ये दो लिंक लगी हुई हैं CTET 2022 के रिजल्ट डाउनलोड के लिए। तो इसमें जैसे ही क्लिक किया जाता है तो आप लोग देख पा रहे होंगे एरर का मैसेज अभी सीटेट की तरफ से आ रहा है। सीबीएसई रिजल्ट की तरफ से एरर का मैसेज आना शुरू हो गया है, जो देख पा रहे होंगे आप लोग। देखिए सीबीएसई रिजल्ट ऑफिशियल साइट का लिंक है ये, ये हमारे द्वारा बनाया हुआ रिजल्ट का लिंक नहीं है, ऑफिशियल साइट का लिंक है जो दिख रहा होगा आप लोगों को। और ये देख पा रहे होंगे कि सीबीएसई द्वारा ये एरर आ रहा है पेज में। ये एरर आने का मतलब ये है कि या तो अपडेटिंग चल रही है या तो कुछ ना कुछ काम जरूर इसमें हो रहा होगा, तभी यहाँ पर एरर आ रहा है। और दूसरा प्रूफ भी आपको दिखाएंगे, वीडियो में बने रहिएगा विद प्रूफ के साथ। दो से तीन मिनट का समय लगेगा, आप लोग सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी इसी वीडियो के माध्यम से। चलिए अब आप लोगों को सीटेट के ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलते हैं, जहां पर इस चीज़ के बारे में बताया गया है कि क्यों आज रिजल्ट आ सकता है, इसके पीछे क्या तर्क है। दोस्तों ये सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे सीटेट की क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट है। लिंक भी देख पा रहे होंगे ऊपर, ये सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसको स्क्रॉल जब करते हैं तो यहाँ पर 2021 का जो जनवरी में एग्जाम हुआ था उसकी लिंक अभी लगी हुई है, दिख रही है आपको, सभी को उम्मीद है दिख रही होगी। लेकिन आज रिजल्ट आने के पीछे तर्क क्या है वो आप लोग इसी इसी जो लिंक है, इसी लिंक के माध्यम से नीचे जब जाएंगे तो आपको दिख जाएगा, एक चीज़ दिखेगी, एक चीज़ आपको नज़र आ रही होगी, यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये centre teacher eligibility test CTET जनवरी 2021 अनाउंस्ड ऑन 25 फरवरी 2021, यानी कि 25 फरवरी 2021 को रिजल्ट आया था। और आप लोगों को जैसा कि मालूम होगा कि परीक्षा कब हुई थी, तो दोस्तों परीक्षा आप लोगों की 31 जनवरी को समाप्त हुई थी, या 31 जनवरी को पिछली परीक्षा जो हुई थी जनवरी में, आप लोगों को याद होगा 31 जनवरी को परीक्षा हुई थी। और रिजल्ट कब जारी हुआ था? रिजल्ट जारी हुआ था 25 फरवरी को। कितने दिन बाद? तो दोस्तों 25 दिन बाद, 25 दिन बाद रिजल्ट जारी हुआ था। और आप लोगों को मालूम है कि जो ये परीक्षा इस बार की हुई है ये भी 13 तारीख तक थी, ये तो कैंसिल की वजह से 21 तारीख तक गई, ये कैंसिल की वजह से 31 तारीख तक आपकी परीक्षा दो सत्रह और 21 को हुई, लेकिन जो मेन परीक्षा मानी जाएगी वो आपकी 13 तारीख मानी जाएगी, क्योंकि जो ऑफिशियल तौर पर उन्होंने डाटा घोषित किया था पहले वो 13 थी। अब 13 के आधार पर अगर हम लोग देखें तो आज की डेट कौन सी है? आज दोस्तों आज है 8 तारीख, यानी कि आज है 25वां दिन। कौन सा दिन है? 25वां दिन, यानी पिछली बार भी 25वें दिन, यानी कि 25वां दिन 25 फरवरी को रिजल्ट जारी हो गया था, 31 जनवरी की जो परीक्षा हुई थी, और आज भी है 25, आज जो है वो है 25वां दिन, यानी अगर 13 तारीख से आज का दिन 8 फरवरी को देखा जाए तो ये 25वां दिन आज होता है। तो पच्चीस, पिछली बार भी 25 दिन में रिजल्ट आया था। इस आधार पे, इस तर्क पे आपको इस चीज़ को हम लोग बता रहे हैं कि 25 दिन बाद आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको लिंक अपडेट लेट होगा, लेकिन अगर आप लोग जाते हैं, अगर दोस्तों आप लोग exam crack dot O R G इस साइट के लिंक पे यहाँ पर जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिलेगी, वो लिंक पे जाकर चेक करते रहिएगा। रिजल्ट जब भी आएगा तो आपको सबसे पहले वहाँ पे अपडेट मिल जाएगी, क्योंकि जब भी सीबीएसई की जो ऑफिशियल साइट है CTET dot N I C dot in, जहाँ पे लिंक आप लोग फ्लैश होती है दिखती है, उससे पहले C B S E dot N, C B S E result dot N I C dot in पे लिंक अपडेट की जाती है, उसके बाद वहाँ से लिंक वहाँ पे अपडेट होती है, या हम कह सकते हैं एग्जामिनेशन के जो रिजल्ट होते हैं वो लिंक लेट अपडेट होती है, जैसे कि नोटिस भी बाद में वहाँ पे अपडेट होती है, पहले नोटिस आ जाती है, तो वो लिंक आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। इसलिए परेशान ना हो, एग्जाम क्रैक पे सर्च करते रहें और रिजल्ट का वेट जो लोग कर रहे हैं तो इंतजार बिल्कुल ये मानिए अंतिम चरण में आपका चल रहा है और रिजल्ट ये मानिए कि कभी भी आ सकता है। इसलिए उम्मीद है जो भी तर्क आपको दिए गए हैं आप लोग संतुष्ट होंगे। अगर संतुष्ट हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।